हेलो दोस्तों दोस्तों HDFC mutual fund house अपना एक नया nfo लेकर आ रहा है HDFC multi cap fund के नाम से। लेकिन दोस्तों एक चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं, मैं लगभग अपनी हर nfo की वीडियो में ये चीज क्लियर करते हुए चलता हूं कि जैसे आपको आईपीओ में फर्स्ट डे पे लिस्टिंग गेन होने के चांसेस होते हैं, ऐसा कुछ nfo में इन्वेस्ट करके आपको नहीं होता है। तो nfo में इन्वेस्ट करने से पहले आप इस चीज का जरूर ख्याल रखें। अब दोस्तों अगर हम इस फंड की बात करते हैं तो एक मल्टी कैप कैटेगरी, वो कैटेगरी ऑफ mutual funds होते हैं जो लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों ही कैटेगरी की कंपनीज में पैसा लगाता है। तो इस वीडियो में हम डिटेल में देखेंगे मल्टी कैप कैटेगरी के बारे में, large cap, mid cap, small cap क्या कंपनीज होती हैं, और मैं इस फंड के बारे में भी डिटेल्स आपको बताऊंगा और एंड में हम लोग बात करेंगे कि क्या आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो आइए देख लेते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था कि जो मल्टी कैप फंड्स होते हैं वो लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों टाइप के स्टॉक्स में अपना पैसा लगाते हैं। और अगर हम इसके nfo पीरियड की बात करते हैं तो 23 नवंबर से इसका nfo ओपन हो चुका है और 7 दिसंबर तक इसका nfo ओपन रहने वाला है। लेकिन दोस्तों ये एक ओपन एंडेड स्कीम है, यानी कि nfo पीरियड खत्म होने के बाद भी आप इस फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अगर ये इस पीरियड में आप इन्वेस्ट नहीं कर पाए तो आप इस फंड में इन्वेस्ट ही नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स के बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था जब हमने एक्सेस मल्टी कैप फंड की डिस्कशन की थी। तो इस वीडियो में भी मैं आपको ब्रीफली एक बार ही बता देता हूं कि दोस्तों जो लार्ज कैप कंपनीज होती है वो वो कंपनी होती है जो इंडिया की टॉप हंड्रेड कंपनीज होती हैं, उन्हें हम लार्ज कैप कंपनीज कहते हैं। और ये बहुत ज्यादा वेल एस्टेब्लिश्ड कंपनीज होती है, अपने सेक्टर में लीडर्स होती हैं ये मोस्टली कंपनीज, और इनका जो स्टॉक है वो कम वॉलेटाइल आपको देखने को मिलेगा, काफी स्टेबल स्टॉक्स इसके रहते हैं। अगर हम एग्जांपल की बात करते हैं तो banking sector, IT sector, auto sector, इसमें आपको काफी सारी लार्ज कैप कंपनीज मिल जाएगी, जैसे कि ICICI bank, HDFC bank, Infosys, TCS, इससे ऐसी काफी कंपनीज लार्ज कैप कंपनीज हैं। वहीं दोस्तों अगर हम मिड कैप कंपनीज की बात करते हैं तो टॉप की 101 कंपनी से लेकर 250 कंपनीज को हम मिड कैप कंपनीज बोलते हैं। तो यहां पर ये वो कंपनीज मानी जाती हैं जो फ्यूचर में लार्ज कैप बनने के बहुत ज्यादा चांस होते हैं, और यहां पर इन्वेस्ट करके जो रिस्क है वो कंपैरेटिवली हाई होता है अगर हम लार्ज कैप कंपनीज की बात करते हैं उससे कंपेयर करते हैं तो। तो यहां पर वॉलेटिलिटी भी इनके स्टॉक्स में कंपैरेटिवली ज्यादा रहती है और ये कंपनीज वर्ल्ड लीडर बनने की कगार पे होती है, कोशिश करी जा रही होती है कि ये कंपनी एक अच्छी मार्केट लीडर बन पाए। वहीं दोस्तों अगर हम इसके की सेक्टर्स पे बात करते हैं तो इंडस्ट्रियल, एनबीएफसी और ऑटो एंसिलरी इसके की सेक्टर्स हैं। वहीं दोस्तों जो तीसरी कैटेगरी आ जाती है कंपनीज की वो है स्मॉल कैप कंपनीज। और दोस्तों 250 कंपनीज के अलावा जितनी भी मार्केट में कंपनीज हैं वो सारी कंपनीज स्मॉल कैप कंपनीज मानी जाती हैं। तो ये वो कंपनीज होती हैं जो जनरली अलग-अलग सेक्टर्स के अलग-अलग कंपनीज होती हैं। यहाँ पर ग्रोथ की पोटेंशियल बहुत ज्यादा होती है क्योंकि ये कंपैरेटिवली छोटी कंपनीज होती हैं। लेकिन यहाँ पर इन्वेस्ट करते हुए आपको रिस्क भी बहुत ज्यादा लेना पड़ता है क्योंकि इनके जो स्टॉक्स हैं वो बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होते हैं और यहाँ पर आपको ऐसा भी देखने को मिल सकता है कि आप मार्केट में स्मॉल कैप कंपनी का शेयर बेचने जाएं और आप वो बिके नहीं, क्योंकि लिक्विडिटी बहुत ज्यादा नहीं होती है स्मॉल कैप स्टॉक्स में। अगर हम इसके की सेक्टर्स पे बात करते हैं तो chemical, hotel, media and entertainment, ये सारे सेक्टर स्मॉल कैप सेक्टर में यहाँ पर आते हैं। और दोस्तों एक जो मल्टी कैप फंड होता है उसको कम से कम 25% पैसा अपना लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनीज में यहाँ पर लगाना पड़ता है और जो बाकी बचा हुआ 25% पैसा होता है ये अलग अलग चीजों में लगा सकते हैं, जैसे कि यूनिट्स ऑफ mutual fund, अलग किसी और mutual fund की यूनिट्स खरीद सकते हैं, डेट में पैसा लगा सकते हैं या रिट्स में भी पैसा लगा सकते हैं। और अगर फंड मैनेजर को सही लगता है तो ये 25% पैसा भी ये लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनीज में ही लगा सकता है। अब आइए दोस्तों ये देखने की कोशिश करते हैं कि एक मल्टी कैप फंड में रिस्क कितना इन्वॉल्व होता है। तो दोस्तों इस टेबल से आप समझ सकते हैं कि कैसे अलग अलग कैटेगरी के mutual fund में रिस्क कितना होता है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे सबसे ज्यादा रिस्क जो होता है वो एक स्मॉल कैप फंड में होता है, क्योंकि वो 65% से ज्यादा पैसा अपना स्मॉल कैप कंपनीज में लगा रहा होता है। वहीं उसके बाद जो रिस्क आ जाता है वो आ जाता है मिड कैप फंड में। ये फंड 65% पैसा अपना मिड कैप कंपनीज में लगा रहा होता है और उसके बाद ये हमारा जो फंड जिस पे आज हम डिस्कस कर रहे हैं मल्टी कैप फंड आ जाता है, क्योंकि ये फंड में मिनिमम अपना पैसा 25% पैसा मिड कैप और स्मॉल कैप में लगा रहा है। तो इसमें भी रिस्क काफी ज्यादा आप मान सकते हैं। लार्ज कैप, फ्लेक्सी कैप और large and mid cap fund से ज्यादा रिस्क मल्टी कैप फंड में होता है। तो आपको ये चीज समझनी बहुत जरूरी है अगर आप किसी भी मल्टी कैप फंड में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं। और दोस्तों फ्लेक्सी कैप और मल्टी कैप फंड में क्या फर्क होता है उसके लिए आप मेरी दूसरी वीडियो रेफर कर सकते हैं जिसमें मैंने एक्सिस मल्टी कैप फंड के बारे में डिस्कस किया था। लेकिन दोस्तों मैं आपको हमेशा एक चीज बोलते हुए आ रहा हूं कि अगर आपको एक अच्छा पोर्टफोलियो बनाना है, एक वेल डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाना है, तो आपको लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों कैटेगरी की कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में रखना जरूरी है। उसका दोस्तों एक रीजन ये भी है कि अलग अलग सेक्टर्स के अलग अलग leader large cap, mid cap और स्मॉल कैप कंपनीज होती हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आपने लार्ज कैप कंपनीज ले ली तो वो हर इंडस्ट्री की लीडर लार्ज कैप कंपनी होगी। तो यहां पर अगर आप देखेंगे application software, health care service, textile, luxury goods, ऐसे सेक्टर की जो लीडर्स हैं वो स्मॉल कैप कंपनीज हैं। वहीं अगर हम यहां पर देखेंगे footwear, auto parts, tyres and rubber, ऐसी इंडस्ट्रीज की जो लीडर्स हैं वो मिड कैप कंपनीज हैं। तो दोस्तों यहां पर आपको एक चीज समझनी जरूरी है कि ऐसा नहीं होता है कि जो लार्ज कैप कंपनीज होती है वो ही सिर्फ मार्केट लीडर्स होती है। ऐसा भी पॉसिबिलिटी है कि मिड कैप या स्मॉल कैप कंपनीज हैं वो भी अपने सेक्टर की, अपनी इंडस्ट्री की लीडर हो। तो अगर आप इस तीनों टाइप की कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हैं तो आपके पोर्टफोलियो को अच्छी डाइवर्सिफिकेशन मिल जाती है। वहीं दोस्तों अगर हम यहां पर बात करते हैं निफ्टी 50 500 मल्टी कैप इंडेक्स की कंपैरिजन करते हैं अगर हम निफ्टी 500 इंडेक्स से, तो निफ्टी 500 जो इंडेक्स होता है वो मेजरली 78% उसमें लार्ज कैप कंपनीज होती है। वहीं दोस्तों जो निफ्टी 500 मल्टी कैप फंड होता है उसमें 50% लार्ज कैप कंपनीज होती हैं, वहीं 25% मिड कैप और 25% स्मॉल कैप। तो एक अच्छा diversification Nifty 500 multi cap index में मिलता है। और अगर आप यहां पर इसकी परफॉर्मेंस भी देखेंगे तो लॉन्ग टर्म में अगर हम 21-20 साल की पिछले परफॉर्मेंस देखते हैं तो लॉन्ग टर्म में निफ्टी 500 मल्टी कैप इंडेक्स ने निफ्टी 500 इंडेक्स को बीट किया है, क्योंकि इसके पास एक अच्छी खासी डाइवर्सिफिकेशन है जो कि एक बहुत पॉजिटिव चीज मानी जाती है। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो मार्केट की साइकिल होती है उस पर बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कि लार्ज कैप कंपनी ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगी या मिड कैप कंपनी ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगी। तो इसलिए अगर आप ये तीनों का कॉम्बिनेशन बनाते हैं तो एक अच्छा पोर्टफोलियो आपका बन पाता है। अगर आप इस टेबल में देखेंगे पिछले पंद्रह सालों में अगर हम ईयर ऑन ईयर यहाँ पर रिटर्न्स देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि किसी साल लार्ज कैप कंपनीज के पोर्टफोलियो अच्छा कर रहा है, किसी साल मिड कैप और किसी साल स्मॉल कैप का। तो यहां पर आप देखेंगे पिछले एक साल में मार्च 21 से आप देखेंगे एक साल में स्मॉल कैप 250 इंडेक्स ने 118% की रिटर्न दी है। वहीं दोस्तों मार्च 19 की अगर हम बात करते हैं तो मार्च 19 में सबसे अच्छी रिटर्न लार्ज कैप फंड ने दी थी, तो लार्ज कैप ने 13.9% की रिटर्न दी थी। मार्च 18 में मिड कैप ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया था, मार्च 17 में स्मॉल कैप ने, देन मार्च 16 में आप जाते हैं तो मिड कैप। तो आप देख सकते हैं कि अलग अलग मार्केट कैप की कंपनीज हर साल अलग अलग टाइप से परफॉर्म कर सकती है। अब दोस्तों अगर हम HDFC multi cap fund के बारे में बात करते हैं, उसकी इन्वेस्टमेंट प्रोसेस और फिलोसफी समझते हैं, तो जितनी कोशिश यहाँ पर HDFC AMC की रहती है वो जनरली हमने यही देखा है कि ये जितनी भी कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करता है तो लंबे टाइम के लिए ऐड करने की कोशिश करता है। और ज्यादातर हमने ये देखा है कि उन कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने की कोशिश करता है जिनकी जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो कम है, यानी कि वैल्यू ओरिएंटेड कंपनीज पे ज्यादा focus HDFC mutual fund house करता है। हालांकि हमने अभी रिसेंट में देखा है पिछले 2-3 सालों में इनकी ये स्ट्रेटेजी बहुत ज्यादा काम नहीं आई है, बहुत अच्छी returns HDFC mutual fund house generate नहीं कर पाया है। और ये सिंस एक बहुत बड़ा mutual fund हाउस है तो इन्होंने एक 400 कंपनीज की एक अच्छी खासी लिस्ट बना रखी है जिनको ये एक्टिवली ट्रैक करते हैं। तो उन स्टॉक्स में से भी ये काफी सारे स्टॉक्स का सिलेक्शन इस मल्टी कैप फंड के लिए कर सकते हैं। और अगर हम इनके अप्रोच की बात करते हैं, स्ट्रेटेजी की बात करते हैं, तो 60 टू 75% पैसा लार्ज और मिड कैप कंपनीज में ये लगाने वाले हैं और 25 से 40% पैसा ये स्मॉल कैप कंपनीज में लगा सकते हैं। कोशिश यहां पर यही रहने वाली है कि ग्रोथ वैल्यू दोनों टाइप की कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया जाए और उन कंपनीज पे भी इस म्यूचुअल फंड हाउस की नजर रहने वाली है जिन कंपनीज की प्रॉफिटेबिलिटी में इनको लगता है एक अच्छा खासा टर्न अराउंड देखने को मिल सकता है मार्केट साइकिल को नजर रखते हुए। तो कोशिश यहां पर यही रहेगी कि मार्केट की लीडर्स को ऐड किया जाए जो ग्रोथ और वैल्यू ओरिएंटेड दोनों का एक अच्छा खासा मिक्सचर बने। और ये किस टाइप के इन्वेस्टर्स के लिए फंड अच्छा है? ये उन टाइप के इन्वेस्टर्स के लिए फंड अच्छा है जो अपने पोर्टफोलियो में एक डिसिप्लिन एक्सपोजर चाहते हैं लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप का, यानी कि कम से कम 25% एलोकेशन तो वो चाहते ही हैं कि उनके mutual fund में रहे। अगर आपको कम एक्सपोजर चाहिए मिड कैप और स्मॉल कैप में तो आप फ्लेक्सी कैप फंड की तरफ भी देख सकते हैं। लेकिन अगर आप उस टाइप के इन्वेस्टर हैं जिनको लगता है कि नहीं मिनिमम 25% पैसा मेरे को मिड कैप और स्मॉल कैप में चाहिए ही, तो ही आप एक मल्टी कैप फंड की तरफ देखें। और अगर आपका जो टाइम हॉरिजॉन है इन्वेस्टमेंट का वो लॉन्ग टर्म है तो आप इस फंड की तरफ देख सकते हैं। अब दोस्तों अगर मैं इस फंड की और बेसिक डिटेल्स में यहाँ पर क्विकली बात कर लेता हूं तो ये फंड की अलॉटमेंट आपको 10 दिसंबर के आसपास मिल सकती है। बेंचमार्क इंडेक्स इसका निफ्टी 500 मल्टी कैप रहने वाला है। एग्जिट लोड की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो कोई एग्जिट लोड नहीं लगेगा अगर आप एक साल के बाद अपना कोई भी पैसा निकालते हैं। एक साल से पहले अगर आप अपना पैसा निकालते हैं तो 1% का एग्जिट लोड आपको देना होगा। प्लान्स की अगर हम बात करते हैं, रेगुलर और डायरेक्ट दोनों प्लान्स अवेलेबल है। ऑप्शंस की बात करें, ग्रोथ ऑप्शन और income distribution cum capital withdrawal option, ये दोनों ही ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। अगर आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना है तो कम से कम पांच हजार रुपए से आपको शुरुआत करनी होगी। अब दोस्तों बात आती है कि क्या आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों मैं हमेशा ये चीज मानता हूं कि आपके पोर्टफोलियो में डाइवर्सिफिकेशन तो होनी ही चाहिए, लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों कंपनीज में। लेकिन दोस्तों इस कैटेगरी में इन्वेस्ट करने के लिए मुझे एक flexi cap fund far better लगता है in comparison to multi cap fund, क्योंकि फ्लेक्सी कैप फंड में इन्वेस्टर के पास, एक फंड मैनेजर के पास एक अच्छी खासी फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि वो मार्केट सिचुएशन के हिसाब से मिड कैप और स्मॉल कैप में इन्वेस्ट कर सकता है। और दूसरी बात दोस्तों, जो HDFC mutual fund house के फंड्स हैं वो भी रिसेंट में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इनकी एक्सपेंस रेशो काफी हाई रहती है और जो इनकी स्ट्रेटेजी है इन्वेस्टमेंट की वो भी 2-3 सालों से वर्क नहीं कर रही है। तो एक अच्छा ऑप्शन आपके पास यही है कि आप इसको सिंपली अवॉइड करें। मेरी तरफ से दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।